पंद्रह दिन पूर्व बॉम्बे महानगर पालिका ने प्राइवेट गाड़ियों में लोगों को मास्क लगाने की शर्त से छूट दे दी है, तो nagpur महानगर पालिका मास्क को लेकर वाहन धारकों को छूट क्यों नहीं दे रही है, ऐसी मांग शहरवासियों ने की है।
corona संकट भले ही पूरी तरह से नहीं टला हो, लेकिन अब नागरिकों में उसका भय बिल्कुल नजर नहीं आ रहा है। दैनिक पॉजिटिव और उससे मरने वालों की संख्या भी अब बेहद कम हो चुकी है। अनलॉक का सिलसिला भी लगभग खत्म ही हो गया है, क्योंकि सरकार ने लगभग सब कुछ शुरू कर दिया है। बाजारों में भीड़, आयोजनों में भीड़ से नजर आ ही गया है कि अब सोशल डिस्टेंसिंग भी लोगों को मंजूर नहीं है, क्योंकि वे अपनी नियमित व पूर्व की तरह दिनचर्या में शामिल हो चुके हैं। हाँ, लेकिन सार्वजनिक स्थलों में मास्क जरूर लगाया जा रहा है। इस बीच करीब पंद्रह दिन पूर्व बॉम्बे महानगर पालिका यानी बीएमसी ने प्राइवेट गाड़ियों में लोगों को मास्क लगाने की शर्त से छूट दे दी है। मतलब जो अपनी निजी फोर व्हीलर वाहन का उपयोग करते हैं, उन्हें अगर वे चाहे तो मास्क नहीं भी लगा सकते हैं, उन पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। अब nagpur की जनता बीएमसी के इस निर्णय के बाद से यह सवाल उठा रही है कि nagpur महानगर पालिका यानी एनएमसी यह निर्णय क्यों नहीं ले रही है। सिटी नहीं पूरे जिले में मास्क नहीं लगाने वालों पर मनपा व जिला प्रशासन की टीमें कार्रवाई कर रही है। रोज ही अनेक लोगों को मास्क नहीं लगाने पर पाँच सौ रुपए का दंड ठोका जा रहा है। इससे फोर व्हीलर वाले भी नहीं बच पा रहे हैं। सवाल यह है कि जब राज्य की राजधानी मुंबई, जहां nagpur से अधिक corona का प्रकोप था, वहां निजी चौपहिया वाहन में सवार लोगों को मास्क लगाने से छूट दे दी गई, तो फिर यहाँ क्यों अब तक कार्रवाई की जा रही है। सिटी में तो एनडीएस के दस्ते चौराहे पर खड़े होकर कार चालकों को रोक रहे हैं। भले ही वे अपनी कार के सारे शीशे बंद कर भीतर हो, लेकिन अगर उन्होंने मास्क नहीं लगाया तो उन पर पाँच सौ रुपए का जुर्माना ठोका जा रहा है। सिटी में भी जब कार चालकों पर मास्क की कार्रवाई शुरू की गई थी तो काफी विरोध हुआ था। कार चालकों का तर्क यह था कि वे अगर कार में अकेले हैं और कार के शीशे भी बंद हैं तो मास्क नहीं लगाने पर दूसरों के लिए कैसे खतरा बन सकते हैं। लेकिन चूंकि corona अपनी पीक पर था, इसलिए उनका तर्क नहीं सुना गया। लेकिन अब तो हालात बदल चुके हैं। अब तो सोशल डिस्टेंसिंग ही नजर नहीं आ रही है और corona का खतरा भी पहले से कम हो चुका है। ऐसे में जब सारी छूट दी जा रही है तो उपराजधानी में भी अपने प्राइवेट फोर व्हीलर का उपयोग करने वालों को मास्क की अनिवार्यता से आखिर छूट क्यों नहीं दी जा रही है। बीएमसी कमिश्नर की तर्ज पर मनपा आयुक्त इस पर कब निर्णय लेंगे, इस पर नागरिकों की नजर लगी हुई है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ संजय मेरे, BC news nagpur।